देवभूमि उत्तराखंड की प्रसिद्ध चार धाम की यात्रा में इस बार 26 लाख से ज्यादा श्रद्धालुओं ने चारों धाम के दर्शन कर नया रिकॉर्ड बनाया है। यात्रा के ढाई महीने के दौरान ही भारी तादाद में तीर्थयात्रियों ने पहुंचकर पिछले सारे रिकॉर्ड तोड़ दिए। यही नहीं, सबसे कठिन और दूरस्थ क्षेत्र में बने केदारनाथ धाम मंदिर के दर्शन करने वाले श्रद्धालुओं की संख्या इस साल अब तक सबसे ज्यादा रही। भारी तादाद में चारों धामों में यात्रियों के आने से गदगद सरकार इसे लिम्का बुक ऑफ वर्ल्ड रिकॉर्ड में दर्ज कराने की तैयारी में जुट गई है। पर्यटन मंत्री सतपाल महाराज ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का आभार जताया है कि उन्होंने केदारनाथ पर पूरा फोकस रखा। साथ ही सतपाल महाराज ने कहा कि चारधाम यात्रा हमारी पौराणिक यात्रा है। इस साल सारे रिकॉर्ड को तोड़कर भारी तादाद में तीर्थयात्री चारधाम यात्रा के लिए आ रहे हैं।
पर्यटकों का और भारत की जनता और विशेषकर माननीय प्रधानमंत्री जी को मैं धन्यवाद दूँगा, जिनके केदारनाथ में पहले दिन आने से और पहली पूजा कराने से ये लोगों के अंदर उत्तराखंड के प्रति एक उत्साह देखने को मिला और बड़े उत्साह से लोग आए और इस समय रिकॉर्ड टूट गया है। हम लोग ये चाहेंगे कि इसको हम लिम्का बुक ऑफ the records में भी अंकित कराएँ। सारे पुराने जो रिकॉर्ड थे वो ध्वस्त हो गए हैं और एक नया कीर्तिमान बना है। और मैं समझता हूँ कि हम लोगों को चाहिए कि आगे उनकी सुविधाएँ जो हैं, कैरिंग कैपेसिटी को हम बढ़ाएँ, होम स्टे का निर्माण करें ताकि हमारी यात्रा सुगम और सरल हो।
उत्तराखंड में इन दिनों कांवड़ यात्रा भी चल रही है और कांवड़ यात्रा के दौरान भी भारी तादाद में कांवड़िए यहाँ पर आ रहे हैं। सरकार चारधाम तीर्थ यात्रियों की भारी तादाद से काफी खुश है और सरकार ने तय किया है कि 27 और 28 जुलाई को प्रदेश में आने वाले कांवड़ियों पर हेलीकॉप्टर से पुष्प वर्षा की जाएगी। चारधाम से अलग हेमकुंड साहिब में भी आने वाले श्रद्धालुओं में काफी उत्साह का माहौल है। 2013 की आपदा के बाद हर साल तीर्थयात्रियों की संख्या में भारी इजाफा हो रहा है और यात्रियों के रिकॉर्ड संख्या में आमद को देखकर सरकार अपनी बड़ी उपलब्धि मान रही है।
27 और 28 तारीख को हम लोग मौसम को देखते हुए और जो कांवड़ यात्री हैं उन पर पुष्प वर्षा करेंगे। पंचक आज समाप्त हो गया है और पंचक के बाद यात्री जो कांवड़ यात्री बड़ी मात्रा में आता है और उस पर हम पुष्प वर्षा करेंगे। कांवड़ यात्रा ये हमें बताती है, इसकी शिक्षा देती है कि पानी का सम्मान करो। बड़े यत्न से पानी को लेकर के, बड़े श्रम करते हुए, मेहनत करते हुए यात्री लेकर के जाता है, भगवान पर चढ़ाता है, तो पानी का संवर्धन हो, पानी को बचाओ, पानी की सुरक्षा करो, पानी को सम्मान दो। ये संकेत हमें कांवड़ यात्रा से मिलता है।
आपको बता दें कि उत्तराखंड में इस बार चार धाम की यात्रा सात मई से शुरू हुई, जिसमें सात मई को गंगोत्री और यमुनोत्री धाम के कपाट खुले और नौ मई को केदारनाथ धाम और दस मई को बद्रीनाथ धाम के कपाट खुले थे। कपाट खुलने से लेकर अब तक 26 लाख से ज़्यादा तीर्थयात्रियों ने चारों धामों के दर्शन किए हैं। अभी तीन महीने और यात्रा जारी रहेगी। इस बीच यात्रियों की संख्या में और अधिक इजाफा होगा, जो इस बार एक नया रिकॉर्ड बनाने की ओर है। हालाँकि मानसून सीज़न के चलते चार धाम की यात्रा करने वाले श्रद्धालुओं को तमाम दिक्कत हो रही है, लेकिन उन दिक्कतों के बावजूद भी यात्रियों का चारों धामों में आना ज़रूरी है। मानसून सीज़न में अब इन समस्याओं से निपटने के लिए सरकार ने तमाम व्यवस्थाओं को भी दुरुस्त किया है। पंजाब केसरी टीवी के लिए dehradun से कुलदीप रावत की रिपोर्ट।